नमस्ते दोस्तों, मैं Shreyas Badiye आप सबका मेरे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो लेक्चर में modern history of India से policy of ring and fence को स्टडी करने वाले हैं, जो कि एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉलिसी थी ब्रिटिश की और बहुत इंपॉर्टेंट पॉलिसी है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। तो ये पॉलिसी अच्छे से समझ लीजिएगा। इस वीडियो में हम इसे बहुत ईजी लैंग्वेज में समझने वाले हैं, फुल डिटेल में समझने वाले हैं, तो एंड तक बने रहिएगा। एग्जाम के लिए, कोई भी एग्जाम दो, हर एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत इंटरेस्टिंग भी है। तो चलिए हम सबसे पहले जान लेते हैं कि आज हम इस वीडियो में कौन-कौन से पॉइंट्स को डिस्कस करने वाले हैं। हम सबसे पहले पढ़ेंगे कि आखिर ये पॉलिसी जो थी ring fence की, इसे एनैक्ट किसने किया था, इसे किसने लाया था। दूसरा हम पॉइंट जो पढ़ेंगे वो रहेगा कि ring fence policy आखिर क्या है, इसका मीनिंग क्या है। तीसरा हम पढ़ेंगे कि मेन ऑब्जेक्टिव क्या थे ring fence policy के, और चौथा पॉइंट हम पढ़ेंगे कि मेन फीचर्स क्या क्या है ring fence policy के। तो चलिए हम सबसे पहले ये जान लेते हैं कि जो पॉलिसी ऑफ ring fence है इसको किसने एनैक्ट किया था या इसे कौन लेके आया था। सो, जो गवर्नर जनरल इसे लेके आए थे वो थे warren hastings. Warren hastings ने policy of ring and fence को अप्लाई किया था हमारे देश में, इंडिया में, और ये चलाई गई थी 1765 से 1813 के बीच में। अब हमारा जो अगला सवाल है कि ये policy of ring and fence क्या है। सो, इस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए हमें सबसे पहले इस मैप को देखना होगा। ये जो मैप आप देख रहे हैं ये 1764 का है, और आप जैसे कि जानते हैं ब्रिटिश ने अपना कॉन्क्वेस्ट 1764 से पूरी तरह से शुरू कर दिया था, यानी ब्रिटिश ने इंडिया को कैप्चर करने की शुरुआत वैसे 1764 से डायरेक्टली की थी। ऐसे तो हम जानते हैं कि ब्रिटिश ने 1757 में बैटल ऑफ प्लासी लड़ा था, बट ब्रिटिश ने डायरेक्टली कहीं भी रूल नहीं किया था आफ्टर बैटल ऑफ प्लासी। तो इन 1764, 1764 में क्या होता है, ब्रिटिश एक बैटल लड़ते हैं, और जो ब्रिटिश ने बैटल लड़ा था 1764 में वो था Battle of Buxar. तो Battle of Buxar का वीडियो जिसने नहीं देखा होगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे आपको Battle of Buxar की लिंक मिल जाएगी। वो Battle of Buxar के वीडियो में मैंने आपके साथ हर चीज़ डिस्कस की हुई है, सो उसे ज़रूर देखिएगा। वैसे तो मैं अभी आपको आइडिया दे देता हूँ। Battle of Buxar जो था ये ब्रिटिश के खिलाफ लड़ा गया था, और ब्रिटिश के खिलाफ लड़े थे नवाब ऑफ अवध, नवाब ऑफ बंगाल और एक मुगल रूलर। मुगल रूलर जो थे वो थे शाह आलम सेकंड। अब ये तीनों ने मिलकर ये बैटल लड़ा था। चलिए अब, अब फिलहाल के लिए हम मुगल रूलर को साइड में कर देते हैं। अब हम इस मैप पे आते हैं। इस मैप पे जब हम आते हैं तो हमें देखने मिलता है कि ये एक पावर, ये एक पावर और ब्रिटिश, ये तीन लोग इस बैटल को लड़ रहे हैं। तो ये जो बैटल था ये बैटल 1764 में लड़ा गया, और इस बैटल का रिजल्ट ये आया कि ब्रिटिश इस बैटल को जीत गए, और यहाँ पे नवाब जो थे अवध की उनकी और नवाब जो थे बंगाल की उनकी एक तरह से डिफीट, उनकी हार हो गई। अब हार होने के बाद ब्रिटिश ने क्या किया, ब्रिटिश ने जो बंगाल का एरिया था इस पे डायरेक्टली रूल करना शुरू कर दिया। अब सवाल ये उठता है कि ब्रिटिश ने बंगाल पे ही रूल क्यों किया, क्योंकि ब्रिटिश जो थे वो एक ईस्ट इंडिया कंपनी करके आए थे। ईस्ट इंडिया कंपनी एक प्राइवेट कंपनी थी जो कि जिसका मेन एम था ट्रेड करना, व्यापार करना, और ये इंडिया में व्यापार करने आए थे, ट्रेड करने आए थे। यानी वो इनडायरेक्टली कहेंगे तो इंडिया में सिर्फ प्रॉफिट बनाने आए थे। और बंगाल जो था उस वक्त का बंगाल एकदम रिचेस्ट प्रोविंस था। रिचेस्ट प्रोविंस होने के कारण उनका ज़्यादातर ट्रेड बंगाल से ही चलता था। तो अगर वो बंगाल पे रूल करते तो उनको बहुत सारे ट्रेड में बेनिफिट्स हो सकते थे। इसीलिए ब्रिटिश ने यहाँ पे रूल करना शुरू किया ताकि उनके बीच में नवाब भी ना आए या फिर कोई भी, अ, जो पावर है वो इंटरफियर ना करे, उनके ट्रेड के बीच में रुकावट पैदा ना करे और वो ईजीली और फ्रीली ट्रेड कर सके। तो उन्होंने अब बंगाल पे रूल करना शुरू कर दिया। सो, अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि ब्रिटिश ने बंगाल पे तो रूल कर लिया डायरेक्टली, बट अवध पे क्यों नहीं किया, तो ये अवध पे ना रूल करने का कारण था कि ब्रिटिश यहाँ पे ring fence policy अप्लाई कर रहे थे और यहाँ से ब्रिटिश ने ring and policy, ring fence policy की शुरुआत की थी अवध से। तो ring fence policy आखिर कहती क्या है ये अब जान लेते हैं, फिर आपको हर चीज़ क्लियर हो जाएगी। सो, ये जो ब्रिटिश की ring fence policy थी ये एक तरह से स्ट्रेटेजी थी कि वो एक बफर जोन बनाना चाहते थे और ब्रिटिश को टेरिटरी जो है ब्रिटिश की उसको प्रोटेक्ट करना चाहते थे फ्रॉम नेबरिंग स्टेट्स। अब इसको समझ लेते हैं, ये जो हमने पढ़ा ये तो एक तरह से इसका मीनिंग है, डेफिनेशन है, एक किताबी लैंग्वेज है। अब हम अपनी भाषा में इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए सबसे पहले क्या है, ब्रिटिश ने यहाँ पे बंगाल पे रूल करना शुरू कर दिया था डायरेक्टली। अब ब्रिटिश क्या करना चाहते थे, ब्रिटिश को कुछ एक बफर बनाना होगा। बफर कैसा होता है, अब ऐसा समझ जाइए कोई ए नाम का एरिया है और कोई बी नाम का एरिया है। ब्रिटिश ने बी नाम के एरिया पे रूल करना शुरू कर दिया और ए नाम के एरिया पे कोई दूसरा रूलर जो है वो रूल कर रहा है। अब ये जो है, ये अगर ब्रिटिश ने ऐसा सोच लिया था कि हम इसको लग के तो अपनी बाउंड्री नहीं बनाएंगे, यानी हम ये एरिया पे रूल नहीं करेंगे जो इसके बॉर्डर को टच करता हो एरिया, क्योंकि यहाँ से फिर डायरेक्ट अटैक हमारे एरिया पे हो सकता है। इसलिए ब्रिटिश ने सोचा कि हमको कुछ एरिया खाली छोड़ना पड़ेगा, ये जो भी हमारा दुश्मन है या जो दूसरा रूलर है उसके बीच का कुछ एरिया, ताकि ये आप पे डायरेक्टली अटैक ना कर सके। अगर आपका एरिया इसके बॉर्डर को टच कर रहा है तो ये आपके एरिया पे डायरेक्टली रूल कर सकता था। तो ब्रिटिश ने इसी तरह से कुछ एरिया को बफर रखने का सोचा, यानी कुछ एरिया खाली रखने का सोचा, यहाँ पे हम रूल नहीं करेंगे। और ऐसा ही बफर था अवध। अब अवध को किस तरह से बफर बनाया गया, अब एक, एक एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये दुरानी एम्पायर है। ये दुरानी एम्पायर जो है, अगर ये ब्रिटिश पे अटैक करने की सोचे और अगर ब्रिटिश ये पूरे एरियाज को कैप्चर कर ले तो ब्रिटिश के ऊपर ये डायरेक्टली अटैक कर सकेंगे। तो ब्रिटिश इनको रोकना थोड़ा सा मुश्किल समझ रहे थे क्योंकि हम डायरेक्टली इनके बॉर्डर को टच हो रहे हैं। ब्रिटिश ने सोचा था कि अगर हम कुछ एरिया खाली छोड़ दे, बफर में छोड़ दे कुछ एरिया, तो ये जो एरिया बफर में है यहाँ पे हम इसकी हेल्प लेके इनको पहले ही रोक सकते हैं हमारे एरिया में घुसने से पहले। यानी ब्रिटिश के एरिया में कोई दूसरी पावर घुसने से पहले उनको हम रोक सकेंगे अगर हम कुछ एरिया को खाली रखेंगे। अब खाली रखते वक्त यहाँ पे कुछ ना कुछ तो करना पड़ता होगा, इतना तो ईजी नहीं है खाली रख दिया तो भाई ये आप पे अटैक नहीं करेगा, ये तो यहाँ से आप पे अटैक कर सकता था। तो ये ring fence policy जो है ये किस तरह से काम करती थी अब ये जानते हैं। अब आपको बफर का मीनिंग तो पता चल गया कि कुछ एरिया खाली रखना बीच का, यानी उसे कहते थे बफर। अब ये बफर में ब्रिटिश क्या करते थे ये जान लेते हैं। सो जो ब्रिटिश थे वो बफर में क्या करते थे ये जानने के लिए हमें फीचर्स जानने पड़ेंगे ring fence policy के। तो ring fence policy के फीचर्स क्या थे, ब्रिटिश ऐसा बफर में क्या करते थे? सबसे पहले मैंने आपको बताया कि ये एक एरिया, ये दूसरा एरिया, तो बीच के एरिया को क्या बना के रखना है, बफर, यानी ये एरिया को खाली छोड़ना है। तो हम कहेंगे creating buffer zones to protect companies border. अब ये ऐसा समझिए ब्रिटिश के कंपनी का बॉर्डर है, इसको वो प्रोटेक्ट करने के लिए इसको बफर बना के रख रहे हैं। दूसरा, अब यहाँ पे जो भी रूलर होगा, ये बफर में जो भी रूलर रूल कर रहा होगा, ऐसा समझ के चलिएगा कि कोई सी नाम का रूलर यहाँ पे रूल कर रहा है, तो यहाँ पे जो भी रूलर रूल कर रहा है उसको कहीं ना कहीं आप मिलिट्री सपोर्ट दो। यानी ब्रिटिश क्या करते थे, उस रूलर को मिलिट्री सपोर्ट देते थे, यानी खुद की मिलिट्री उसके एरिया में भेजते थे और ये कहते थे कि भाई आर्मी आपके पास हमारी आ रही है, बट आपको उस आर्मी का खर्चा उठाना पड़ेगा, यानी पे फॉर द आर्मी. हमारे आर्मी के लिए ये सी नाम का रूलर पे करेगा और इसका खर्चा पूरा सी नाम का रूलर उठाएगा, ब्रिटिश इसका खर्चा नहीं उठाएंगे। इसका मतलब साफ है कि ब्रिटिश अपना काम दूसरों से करवा लेते थे अपनी आर्मी भेज के। अब ये सी नाम का रूलर क्यों रेडी होता था ऐसा करने के लिए? क्योंकि सी नाम के रूलर को ये पता था कि अगर हम ब्रिटिश की आर्मी ले लेते तो हमें भी प्रोटेक्शन मिलेगी, क्योंकि सी नाम के रूलर के पास इतनी पावरफुल आर्मी नहीं थी जितनी ब्रिटिश के पास थी। तो इसको भी डर था कि अगर हम ब्रिटिश की आर्मी अपने यहाँ नहीं रख सकते, नहीं रखेंगे तो हमें डर है कि कल जाके ब्रिटिश ही हम पे रूल कर लेंगे। उससे अच्छा ब्रिटिश को दोस्त बना के रखते हैं और ब्रिटिश की आर्मी जो है वो हमारे एरिया में तैनात कर देते हैं, ताकि कल जाके ये रूलर अटैक करे या ब्रिटिश अटैक तो करेंगे नहीं क्योंकि ब्रिटिश की आर्मी, बट ये रूलर भी अटैक हम पे करे तो हम बच जाए, एक स्ट्रांग आर्मी हमारे पास है, ये उसको लगता था। बट इसमें फ़ायदा देखा गया तो इनडायरेक्टली ब्रिटिश का ज़्यादा था, क्योंकि ब्रिटिश के ऊपर जब ये ए नाम का रूलर अटैक करने की सोचे तो इस एरिया में ही, ये जो बफर एरिया में ही इस ए नाम के रूलर को रोक दिया जाता था और इसको यहीं पे हराने की कोशिश की जाती थी। तो ये ब्रिटिश के बाउंड्री को टच नहीं होता था और ब्रिटिश के ऊपर इसको रूल करना भी बहुत जल्दी पॉसिबल नहीं होता था इस दूसरे रूलर को। सो बफर एरिया में इस तरह से मिलिट्री का सपोर्ट रखा जाता था। अगला था कि ट्रूप्स जो होती है उनको कहीं ना कहीं भेजना, यानी अलाइज बनाना। ये जो सी नाम का रूलर है उसको ब्रिटिश क्या करेंगे, अलाई बना देंगे, अलाइज बना देंगे ऐसे लोगों को। अलाइज बनाना यानी दोस्त बना देना और अपने दोस्त के पास अपनी आर्मी भेजना और कि भाई हम तुझे भी डिफेंस दे रहे हैं, हम तेरी भी रक्षा कर रहे हैं, और उसके लिए जो भी पेमेंट है वो वो रूलर ही करेगा, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। बट उसको भी यहाँ पे हेल्प मिलती थी कि भाई तू तेरे डिफेंस के लिए भी हमारी फोर्सेस यूज़ कर सकता है और हमें भी ज़रूरत पड़े तो हमारी फोर्सेस भी तुझे यूज़ करना होगा। तो इस तरह से ये तीन चीज़ें यहाँ पे की जाती थी policy of ring and fence में। सो, अब ये जो बफर एरिया था, ये एरिया बन चुका था अवध, और अवध में ही ब्रिटिश के ट्रूप आके खड़े हो चुके थे, ताकि कल जाके कोई भी अगर यहाँ पे रूल करने की सोचे तो बंगाल तक पहुंचने से पहले ही अवध में उनको रोक दिया जाएगा। और अवध के पास एक स्ट्रांग आर्मी भी थी, क्योंकि ये आर्मी अवध की खुद की नहीं थी, ये आर्मी जो थी ये ब्रिटिश की थी। सो, इस तरह से ये ring fence policy बहुत इफेक्टिव पॉलिसी यहाँ पे पता चलती थी।
अब इसे ring fence इसीलिए कहा जाता था क्योंकि देखिए ये फॉर एग्जांपल ब्रिटिश है, तो ब्रिटिश के यहाँ पे जो भी बाकी लोग हैं, ये ब्रिटिश के जो बाकी रूलर्स है, बाकी ऐसा समझिए रूलर वन है, ये रूलर टू है, ये कुछ बाहर के रूलर्स है जो कि ब्रिटिश के दुश्मन है। तो ब्रिटिश ने सोच लिया था कि इनके साथ हमारी बाउंड्री टच नहीं होने देंगे, हम इस तरह से एक रिंग बना के रखेंगे अपने आजू बाजू जो कि हमारे अलाइज की होगी, हमारे दोस्तों की होगी, ताकि ये हमारे लिए बफर का काम कर सके और हमारी आर्मी यहाँ पे तैनात रह सके। इस तरह से यहाँ पे एक रिंग बनाई जाती थी, फेंस बनाई जाती थी इन लोगों से दूर रहने के लिए या इनसे अपने एम्पायर को दूर रखने के लिए। इसीलिए इस पॉलिसी को ring fence policy कहा जाता है। अब इस ring fence policy का ऑब्जेक्टिव क्या था, आखिर ये ring fence policy British क्यों लेके आई थे? तो मेन ऑब्जेक्टिव जो थे ring fence policy के वो थे कि लॉ एंड ऑर्डर वो मेंटेन करना चाहते थे, यानी अपने एरिया में वो एक लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करेंगे अपनी ट्रूप्स रख के। जो जो एरिया जैसे अवध है, अवध पे ब्रिटिश रूल नहीं कर रहे बट अवध पे अपनी आर्मी रखी और वहाँ का law and order British maintain करते थे ताकि अवध जो है वो किसी के बहकावे में ना आए। क्योंकि अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो सकता था कि ऐसा हो सकता है कि ये दुरानी जो है वो अवध से हाथ मिला ले और ब्रिटिश के खिलाफ ही अटैक कर दे। यानी यहाँ पॉसिबिलिटी क्या थी, एक ए नाम का रूलर है, बी नाम का रूलर है, बफर में जो सी बैठा है उसके साथ अगर ए वाला फ्रेंडशिप कर ले तो ये दोनों मिलकर आप पे अटैक कर सकते थे। अब यहाँ पे अगर आर्मी आपकी है तो आपकी आर्मी ऐसा होने नहीं देगी, तो यहाँ पे आप ही यहाँ का लॉ एंड ऑर्डर संभालने के लिए ही ब्रिटिश ने ये सब किया था कि वहाँ का लॉ एंड ऑर्डर बना रहे, वहाँ पे कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो उस बफर एरिया में। दूसरा इकोनॉमिक इंटरेस्ट, क्योंकि ब्रिटिश यहाँ पे व्यापार करने आए थे ईस्ट इंडिया कंपनी, तो कहीं ना कहीं आप डायरेक्टली फ्रीली व्यापार भी कर सकते थे। देखिए आपको अगर बंगाल में अगर फ्रीली अच्छे से बिना टेंशन के अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं बंगाल से, तो आपको एक डर तो ख़त्म करना पड़ेगा कि मुझ पे कोई अटैक नहीं करेगा। तो ये आर्मी वाला काम, फाइटिंग वाला काम जो भी है वो अवध में हो जाता था, वॉर लड़ने वाला, बैटल लड़ने वाला, तो फिर आप यहाँ पे आराम से ट्रेड कर सकते। तो ब्रिटिश के इकोनॉमिक इंटरेस्ट यानी ब्रिटिश के व्यापार भी बहुत अच्छे से पूरे हो जाते थे। और अगर कोई रिबेलियन या डिसेंट भी हो जाता है, यानी कुछ लोग अगर आपके खिलाफ रिबेलियन करने की भी सोचे, तो आपकी आर्मी तैनात ही रहती थी, चाहे वो बंगाल में करने के सोचे या अवध में करने की सोचे, आपकी आर्मी तो कहीं से भी आ सकती थी। तो ऐसे रिबेलियंस को भी रोक दिया जा सकता था जो भी लोकल रूलर्स कर रहे हैं या जो भी लोकल लोग कर रहे हैं ऐसे आर्म्ड रिबेलियंस को, यानी जैसे कि रिवोल्ट हुआ था उसको भी आराम से रोकने का प्लान ब्रिटिश ने बना लिया था इस ring fence policy के थ्रू। सो ये है, ये मेन ऑब्जेक्टिव थे इस ring fence policy के। अब कुछ एग्जांपल्स आपको बता देता हूँ ring fence policy के। Ring fence policy का इस्तेमाल ब्रिटिश ने एंग्लो मैसूर वॉर में किया था। एंग्लो मैसूर वॉर में यहाँ पे हैदराबाद का यूज किया गया था और हैदराबाद का यहाँ पे अपनी आर्मी रख के ब्रिटिश ने मैसूर पे अटैक किया था। तो यहाँ पे ring fence policy का यूज किया था। हैदराबाद पे उन्होंने डायरेक्टली रूल नहीं किया था, इसे उन्होंने बफर बना के रखा था एंग्लो मैसूर वॉर के वक्त। अगर आपने मेरे एंग्लो मैसूर वॉर के वीडियोस नहीं देखे तो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जरूर देखिएगा। उसके अलावा जो first and second Maratha war है वहां पे भी ब्रिटिश ने ये सब ring fence policy का इस्तेमाल किया था। यहीं पे आपको पता चलता है कि ब्रिटिश ने अपनी आर्मी तैनात रखी थी और यहाँ पे जो मराठास थे उनके भी खिलाफ ब्रिटिश ने वॉर लड़े थे। तो ये कहीं ना कहीं आप देखोगे तो ट्रीटी ब्रिटिश की थी अवध के साथ, ट्रीटी ब्रिटिश की थी थी यहाँ पे पंजाब के साथ, या फिर हम कहेंगे ब्रिटिश की ट्रीटी जो थी वो थी हैदराबाद के साथ। तो हर जगह पे ब्रिटिश ने इस तरह के बफर बना के रखे थे और इसका बफर का इस्तेमाल करके ब्रिटिश खुद के एम्पायर को एकदम सेफ रखा करते थे। तो आपको यहाँ पे ये भी पता चल जाता है कि ब्रिटिश का जो ring fence policy काफ़ी इफेक्टिवली काम हमारे देश में, हमारे modern history में की थी। अब आते हैं कंक्लूजन के पार्ट पे। तो जो पॉलिसी ऑफ ring fence थी वो अलग-अलग पॉलिसी में से एक थी ब्रिटिश ने जिसे अपनाया था, और ऐसी अलग-अलग पॉलिसीज़ को आने वाले लेक्चर्स में मैं आपके साथ डिस्कस भी करने वाला हूँ। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये सभी पॉलिसीज़ को समझना ताकि ब्रिटिश अपनी सुपेरियरिटी जो है वो इंडियन प्रोविंस में बना के रख सके, ब्रिटिश एक सुपर पावर खुद को बना के रख सके इंडिया में बाकी रूलर्स के सामने। यहाँ पे देखिए कितने सारे रूलर्स हैं, अगर इन सबके सामने ब्रिटिश को पावरफुल दिखना है तो ब्रिटिश को इस तरह की पॉलिसीज अपनाना ज़रूरी हो जाता था, ये भी हमें यहाँ पे पता चलता है। सो, इस तरह से आज के हम वीडियो में हमने ring fence policy को पढ़ा। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं, आपको मेरे लेक्चर्स पसंद आते हैं और अगर आप चाहते हैं कि मैं और भी लेक्चर्स बनाते रहूँ तो मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी प्रेस करना है ताकि आपके हाथ से कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे आप मुझे डायरेक्ट मैसेज भी कर सकते हैं। मेरा जो इंस्टाग्राम आईडी है वो है Shreyas Badiye, Shreyas Badiye the peace lover, ऐसा आपको देखने मिलेगा मेरा इंस्टाग्राम, वहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और आप मुझे डायरेक्ट मैसेज के थ्रू अपने डाउट्स भी पूछ सकते हैं। अगर आप मुझे मेल करना चाहें तो Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। आप मेरे साथ अगर upsc या किसी एग्जाम की बहुत ईजीली, बहुत ईजी तरीके से प्रिपरेशन करना चाहें तो आप मेरे एकेडमी को भी ज्वाइन कर सकते हैं, श्रेयस ias एकेडमी जो कि नागपुर में। यहाँ पे आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों क्लासेस प्रोवाइड हो जाएंगे। आप मुझे अगर कांटेक्ट करना चाहें तो आप double eight five seven eight three five six double one पे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। सो, इसी तरह हम मिलते रहेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Take care and have a good day.